Hello friends, welcome back on my YouTube channel. Friends, जैसा कि आप सभी को पता ही है कि मैंने जो है परसों एज यू लाइक इट के करेक्टर्स को डिस्कस किया था, ठीक है। तो आज हम इसी प्ले को डिटेल्ड में शुरू करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं। तो देखो, ये जो प्ले है ना दोस्तों, 1598 से 1600 के बीच में लिखा गया था, ठीक है। Written in 1598 to 1600। And इसका जो ये फर्स्ट पब्लिश हुआ था फर्स्ट फोलियो में, इसको जो है ना 1623 में जो है पब्लिश किया गया था, ठीक है। फर्स्ट फोलियो इसका पब्लिश हुआ था 1623 में, ठीक है। तो आज हम इसको डिटेल में शुरू करने जा रहे हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखो, इस प्ले की जो स्टार्टिंग होती है ना, वो सर रोलैंड दी बॉयज़ के छोटा जो बेटा होता है ओरलैंडो, ठीक है, तो वहाँ उससे शुरू होती है। तो क्या होता है कि ओरलैंडो जो है वो एडम से ना शिकायत कर रहा होता है कि बड़े भाई ने जो है मतलब कैसे जो है सारा कुछ अपने कब्ज़े में कर रखा है, ठीक है। मतलब उसको ज़्यादा इतनी आज़ादी नहीं है जितनी कि ओलिवर को है, क्योंकि वो उसका बड़ा भाई है। तो वो अपने भाई जो ओलिवर है ना, वो ओरलैंडो को बिल्कुल भी पसंद में पसंद नहीं करता है, ठीक है। और जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि सर रोलैंड दी बॉयज़ के थ्री जो है तीन लड़के हैं, ठीक है। तो ओरलैंडो जो है एडम से शिकायत कर रहा होता है। तो जैसा कि मैंने आप सभी को बताया है कि एडम जो है वो ओरलैंडो का सर्वेंट है, तो उसी से वो जो है अपनी शिकायत कर रहा होता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स, यहाँ तक समझ आया आप सभी को। तब आगे क्या होता है कि ओरलैंडो का जो जो होता है ना ओरलैंडो, उसका जो है चार्ल्स के साथ एक रेसलिंग मैच होता है, ठीक है। रेसलिंग मतलब लड़ाई, वो कुश्ती वगैरह जो करते हैं, ठीक है, मुक्केबाजी वगैरह जो करते हैं, ठीक है। तो उसका मैच होता है। तो क्या होता है कि अब फ्रेंड जो है ना ओरलैंडो का जो बड़ा भाई है, ठीक है, ठीक है फ्रेंड्स, अब फ्रेंड्स मैं बताने जा रही हूँ कि ओरलैंडो का जो बड़ा भाई है ओलिवर, ठीक है, तो वो ओलिवर जो है ना चार्ल्स जो एक रेस, ग्रेट रेसलर है, ठीक है। तो ये दोनों ना आपस में ना बात करते हैं। वो वो क्या बात करते हैं, ओलिवर चार्ल्स से कहता है कि तुम मेरे भाई यानी कि ओरलैंडो को जो है रेसलिंग मैच में मार देना, ठीक है, ख़त्म कर देना उसे। तो जब रेसलिंग मैच शुरू होता है तो ओरलैंडो ने पहले ही जो अपने तीन प्रतिद्वंदियों को तो हरा दिया था। अब आई चार्ल्स की बारी, तो चार्ल्स ने भी मतलब चार्ल्स को भी ओरलैंडो ने जो है हरा दिया रेसलिंग मैच में। और रेसलिंग मैच में रोज़लिंड एंड सीलिया भी आई थी, ठीक है, वो भी देख रही थी मैच को, बहुत खुश होती हैं जब ओरलैंडो जीत जाता है। तो फिर मैंने आपको पहले भी बताया कि रोज़लिंड जो है वो ड्यूक सीनियर की बेटी है और सीलिया जो है वो ड्यूक फ्रेडरिक की बेटी है, ठीक है। तो क्या होता है, वो बहुत ही खुश होते हैं, ठीक है।
अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि ड्यूक फ्रेडरिक जो एक बेकार किस्म का बंदा है, हड़प, उसने जो है अपने भाई का सब जो साम्राज्य सभी हड़प लिया है, ठीक है। बिल्कुल बेकार बंदा है ये, जो है बिल्कुल भी केयर नहीं करता है, मतलब कोई फ़र्क नहीं पड़ता उसको कहाँ रहा है, उसका भाई कहाँ रहता है ड्यूक सीनियर, कोई उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अपने अपने से मतलब है इसको, ठीक है। तो ये बहुत ही बेकार है। तो ये दोनों लड़कियाँ बहुत ही खुश होती हैं, ज़्यादातर रोजलिन ज़्यादा खुश होती है जब ओरलैंडो चार्ल्स को हरा देता है, जीत जाता है ओरलैंडो। तो फिर रोजलिन और ओरलैंडो आपस में बात करते हैं, ठीक है। और रोजलिन जो है ओरलैंडो को जीतने की खुशी में गोल्ड की चेन गिफ्ट करती है, ठीक है। तो बहुत ही खुश होते हैं वो। तब सीलिया जो है रोजलिन से कहती है कि तुम बहुत जो है तरफदारी कर रही हो ओरलैंडो की, ठीक है। मतलब आपस में वो बात करते हैं क्योंकि वो अट्रैक्ट होने लग गई थी और ओली उसके ओरलैंडो की तरफ, ठीक है। उसके बाद आगे क्या होता है कि ओलिवर इस चीज़ से बहुत ही मतलब दुखी हो जाता है क्योंकि उसने कहा था चार्ल्स को कि तुमने उसे मारना है, बट वो तो खुद ही हार कर आ रहा है, ठीक है ना। तो उसका भाई रेसलिंग मैच में कैसे जीत गया ये सोचता रहता है वो। अब देखो क्या होता है, अब ड्यूक फ्रेडरिक, जैसे कि मैंने आपको परसों भी बताया था कि ड्यूक सीनियर का जो है भाई है, छोटा है, लेकिन अकल इसमें बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। ड्यूक सीनियर बड़ा है, उसे ड्यूक फ्रेडरिक ने ड्यूक सीनियर को अपने किंगडम से निकाल दिया था और ख़ुद वहाँ का किंग बन गया था, ड्यूक बन गया था। और जब ड्यूक फ्रेडरिक को पता चलता है कि ओरलैंडो जीत गया तो उसे लगता है कि फिर उसको जीत तो गया है वो, ठीक है, तो और उसे तब पता चलता है कि ओरलैंडो जो है ना वो सर रोलैंड दी बॉयज़ का बेटा है और सोचता है कि शायद रोजालिंड ने जो है उसकी मदद की होगी, ठीक है। तो रोजालिंड को तो उसने अपने साम्राज्य से नहीं निकाला था और उसको निकाल दिया था ना ड्यूक सीनियर को, उसने इसलिए इसलिए नहीं निकाला था क्योंकि उसकी जो बेटी है ना सीलिया, वो उसकी बिल्कुल क्लोज फ्रेंड है रोजालिंड की, इसलिए नहीं निकाला था। लेकिन अब तो वो बहुत ही ज़्यादा मतलब नाराज़ सा हो गया कि शायद उसने ओरलैंडो की मदद करी है इसलिए वो जीत गया है, ठीक है ना। तो फिर रोजालिंड ने बट ऐसा कुछ भी नहीं किया होता, उसकी कोई भी हेल्प नहीं की होती, वो तो खुद अपने दम पर जीता है। तो तब रोजालिंड को भी जो है वहाँ से निकाल दिया जाता है, ठीक है, किंगडम से निकाल देते हैं उसे भी फिर इसी वजह से। हालांकि ये जानते हुए भी कि सीलिया और रोजालिंड करीबी दोस्त है, फिर भी जो है उसको जो है निकाल दिया जाता है, ड्यूक फ्रेडरिक उसे निकाल देता है वहाँ से, ठीक है, कोई षड्यंत्र वगैरह कोई स्कैंडल वगैरह रच के उसे निकाल देते हैं, ठीक है। तो अब क्या होता है, अब निकल गया तो कहाँ जाएंगे, अब वो उनके पास घर नहीं है तो जंगल में जाएंगे ना, तो वो कहाँ जाते हैं, फॉरेस्ट ऑफ आर्डन जो है, जंग फॉरेस्ट ऑफ आर्डन जो है एक फॉरेस्ट का नाम है, ठीक है। तो वहाँ जाते हैं, तो वहाँ पर वो दोनों रहते हैं, ठीक है। अब देखो रोजलिन को निकाला है तो ऑब्वियसली सीलिया भी उसके साथ जाएगी क्योंकि उसकी क्लोज फ्रेंड होने के नाते उसे भी जाना होगा ना, तो वो भी जाती है, ठीक है, चली जाती है, जाने का फ़ैसला करती है। अब क्या होता है कि वो ऐसे तो जा नहीं सकते, ठीक है, जंगल में रोजलिंड और सीलिया की तरह, ठीक है, तो वो अपना रूप बदल लेते हैं, डिस्गाइज हो जाते हैं किसमें। तो अब क्या होता है कि रोजालिंड जो होती है वो गैनीमेड बन जाती है, ठीक है, लड़का बन जाती है वो भी, और अपना नाम गैनीमेड रख लेती है, ठीक है। और उसकी जो फ्रेंड है सीलिया वो एलिना बन जाती है, ठीक है। तो।
और दोनों एक कुटिया में रहने लगते हैं, भेड़ बकरियों के बीच में रहते हैं मतलब साथ में ही रहते हैं। तो एक अपन जो है पास्टरल सी एक लाइफ व्यतीत करने लगते हैं, ठीक है। तो उनका जो क्लाउन होता है ना टच स्टोन मैंने आपको कल करेक्टर्स में बताया था कि टच स्टोन है, क्लाउन है जोकर टाइप का होता है, मूर्ख है मतलब थोड़ा हंसाता वगैरह मतलब मजाकिया से मूड का होता है ना, ठीक है। तो वैसा है वो टच स्टोन भी उनके साथ जाता है, पूरे रास्ते में वो बातें करते चलते हैं, हंसाता रहता है उनके साथ, तो वो भी फॉरेस्ट ऑफ़ अर्डन में जाता है, ठीक है। अब क्या होता है, जंगल में ही ड्यूक सीनियर है, क्योंकि उसे भी निकाल दिया था दिया था, ठीक है। तो उसके पास भी घर नहीं तो ऑब्वियसली वो भी जंगल में ही गया था, ठीक है। तो ड्यूक सीनियर भी वहीं पर रहता है, ठीक है, जो उसे भी साम्राज्य से निकाला गया था तब वो वहीं रह रहा था। अब ओरलैंडो और एडम भी जंगल में जा रहे हैं। क्यों जा रहे हैं? क्योंकि एडम और ओरलैंडो जो हैं वो ओलिवर की जो करतूतें उन्हें परेशान करता रहता है ना ओलिवर, तो वो उनसे बचने के लिए जा रहा है, ठीक है। ओलिवर से बचने के लिए वो जंगल में चले जाते हैं, ठीक है। और फिर क्या होता है, अपना चले जाते हैं और ओरलैंडो जो है वो चलता चलता पेड़ों पर जो है कुछ कविताएँ सी लिखता जाता है, रोजालिंड के लिए लिखता जाता है कविताएँ। और अब तब रोजालिंड जो कि अब गैनीमेड बनी हुई हैं, वो उन जो है कविताओं को पढ़ लेती है और बहुत ज़्यादा खुश होती है कि ओरलैंडो ने ये सब मेरे लिए लिखा है। लेकिन अभी वो उसके सामने आ नहीं सकती है क्योंकि वो अभी गैनीमेड बनी हुई है, ठीक है। और जैसे ड्यूक फ्रेडरिक को पता चलता है ना कि ओरलैंडो जो है ज, मतलब जंगल में है, किन के पीछे गया है वो, उस मतलब वो गया तो किसी के पीछे भी नहीं है, क्योंकि वो तो क्या है ना, वो मतलब वो किसी के पीछे नहीं गया है, वो तो ओलिवर की करतूतों से बचना चाहता था, ठीक है, उसके टॉर्चर से बचना चाहता था, इसलिए वो दोनों गए थे। उनका कोई मकसद नहीं था, रोजलिन वगैरह के पीछे नहीं गया ना सीलिया के पीछे गया। तो ड्यूक फ्रेडरिक को ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं ये सीलिया के पीछे, रोजलिन के पीछे जो है ओरलैंडो जो है जंगल में गया है, ठीक है। तो वो क्या करता है, ओलिवर को ऑर्डर देता है कि तुम्हारा भाई जो है ना ओरलैंडो मेरी लड़की के पीछे चला गया है जंगल में, तुम भी चले जाओ यहाँ से, मतलब तो उसको भी भेज देता है, उसको अपने किंगडम से कहता है कि तुम भी चला जाओ, उसको ढूंढ कर ला, तब तक इस पैलेस में मत आना, ठीक है। तो ऐसे होता है, तो वो भी चला जाता है, ओलिवर भी निकल गया अब तो, ठीक है ना। उसके बाद क्या होता है, ओलिवर भी चला गया फॉरेस्ट ऑफ अर्डन में, ठीक है। तो फिर वो चलते हैं रास्ते में, तो ओरलैंडो जो है मतलब जा रहा होता है, वो भी जंगल में ही होता है ना, और ओलिवर उस टाइम वहाँ पर आ रहा होता है। तो ओरलैंडो देखता है कि ओलिवर से उसकी मुलाकात हो जाती है, ओरलैंडो के ओलिवर से। तो वो देखता है कि ओलिवर जो बहुत ही ज़्यादा मुसीबत में है, है ना, वो बहुत ज़्यादा मुसीबत में है, मतलब उसके ऊपर जो है शेरनी ने हमला कर दिया है, ठीक है। तो वो बहुत ही ज़्यादा दुखी हो जाता है कि ये क्या हो रहा है। तो वो देख करके पहले तो उसके ऊपर सांप ने हमला किया था, उससे तो वो बच गया, बच बचा के निकला था। उसके बाद शेरनी उसको घायल करने वाली थी, तभी ओरलैंडो आ जाता है अपने भाई की मदद करने के लिए, ठीक है। छोटा भाई है उसका ओलिवर, उसका बड़ा भाई है। ओलिवर जो है बहुत परेशान करता था, देखो तो फिर भी देखो ओरलैंडो जो है उसकी मदद कर रहा है, ठीक है, अपने भाई की मदद कर रहा है, तो उसको शेरनी से बचाता है, वो खुद घायल हो जाता है ओरलैंडो बचाते बचाते। तो फिर बहुत ही ज़्यादा मतलब घायल हो जाता है, उसको थोड़ी खरोंच वगैरह सी लग जाती है, लेकिन फिर भी वो बच जाता है। उसके बाद ओलिवर को तो बचा लेता है, खुद घायल हो जाता है। तो यही सब देख करके ओलिवर जो है मतलब बहुत ही ज़्यादा इमोशनल सा हो जाता है, भावुक सा हो जाता है कि मैं ये क्या कर रहा था अपने भाई के साथ। अपने भाई को ही मैं मरवाना चाहता था ना चार्ल्स से, और आज देखो इसी ने मेरी जान बचा दी है। तो बहुत ही ज़्यादा खुश होता है, फिर दोनों आपस में बातें करते हैं अच्छा लगता है उन्हें। ठीक है तो ज़्यादा पछतावा होता है उसे कि मैंने क्या कर रहा था अपने भाई के साथ। तो ऐसे ही होता है, फिर उसके बाद क्या होता है कि
ओरलैंडो ओलिवर से कहता है कि तुम चले जाओ, जाकर।
गैनीमेड नाम के जो है लड़के को जाकर ये बता दो कि अब वो जो है, यानी कि ओरलैंडो जो है उसके साथ प्यार वाला खेल नहीं खेल पाएगा, ठीक है। तो गैनीमेड यानी कि रोजालिन ये सुनकर जो है बेहोश हो गई, ठीक है। बेहोश हो जाती है कि वो जो है घायल हो गया है ओरलैंडो, ठीक है। तो उसके बाद क्या होता है कि रास्ते में मतलब जंगल में ही सिल्वियस और फीबी हैं, ठीक है। सिल्वियस और फीबी जो है एक दूसरे से प्यार करते हैं, लेकिन फीबी जो है सिल्वियस से प्रेम नहीं करती है, वो जो है गैनीमेड से प्रेम करती है। ले उसको पता नहीं है ना फीबी को कि गैनीमेड जो है एक्चुअल में रोजालिंड है, ठीक है। तो वो उससे प्रेम करती है और ओलिवर जो है वो सीलिया से प्रेम करने लगता है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, टचस्टोन ऑड्री जो है वो ऑड्री से प्यार करता है, ठीक है। और ऑड्री से एक व्यक्ति और प्यार करता है, वो है William, ठीक है। William जो भी है उससे प्यार करता है। मैंने कल परसों आपको एक करैक्टर भी बताए थे तीनों, तो वो उससे प्यार करने लगता है। तो दो बंदे जो है ऑड्री से प्यार करते हैं, एक टचस्टोन और एक William. उसके बाद क्या होता है कि ड्यूक फ्रेडरिक, ठीक है, ड्यूक फ्रेडरिक जो है, तो ड्यूक फ्रेडरिक को खबर मिलती है कि आज मतलब ये दरबारी जंगल में चला गया, आज वो दरबारी जंगल में चला गया। तो मतलब ये सुनकर वो परेशान हो जाता है कि मतलब ड्यूक सीनियर से मिलने के लिए कोई ना कोई जा रहा है। तो वो भी क्या करता है, अपनी सेना लेकर के जंगल की तरफ बढ़ जाता है, गुस्से में निकलता है वो। तो लेकिन जब वो जा रहा होता है तो रास्ते में उसे जो एक रिलीजियस मैन मिलता है, ठीक है, वो अपनी जादुई जो पावर्स होती हैं, ठीक है, मैजिकल पावर्स के साथ जो है ड्यूक फ्रेडरिक का माइंड बिल्कुल चेंज कर देते हैं और वो जो है एक संन्यासी बन जाता है, ठीक है। तो जंगल में संन्यासी की तरह रहता है। उसके बाद क्या होता है, और अभी भी रोजालिंड और सीलिया जो है मतलब रोजालिंड जो है गैनीमेड बनी हुई है और सीलिया जो है लीना बनी हुई है, अभी किसी को पता नहीं है, ठीक है। तो अब क्या होता है कि तब ओरलैंडो बोलता है कि मैं ना तुम्हारी शादी जो है वो सीलिया से करवा देता हूँ, ठीक है। और तो फिर गैनीमेड बोलता है, क्या कहता है गैनीमेड, कहता है कि मैं, मेरे पास भी जादुई स्किल्स है, मैं भी तुम्हारी शादी करवा सकता हूँ, मैं भी, मैं अपने जादुई स्किल से तुम्हारे रोजालिंड को अभी तुम्हारे पास ला सकता हूँ। तो ये सुनकर जो है ओरलैंडो बहुत ज़्यादा हैप्पी हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा खुश होता है कि ये क्या बोल रही है, ये बोल रहा है मतलब ये, तो वो बहुत ही ज़्यादा हैप्पी हो जाता है, बहुत खुश हो जाता है। उसके बाद क्या होता है, और फिर वो कहता है कि ए, मतलब गैनीमेड कहता है कि तुम भी फिर रोजालिंड से शादी कर लेना ना, ठीक है, तो तुम दोनों की शादी हो जाएगी। तो फिर ये ये अच्छी बात लगती है उसको, तो वो बहुत खुश होता है। तब क्या होता है, तब ओलिवर की जो किससे शादी हो जाती है, सीलिया से तो वो भी अपना रूप बदल लेती है एंड में, वो भी अपने सामने आ जाती है, सबको सब पता चल जाता है कि क्यों उन्होंने ऐसा रूप जो है बदला था, अपना डिस्गाइज इसमें हुए थे। तो ओलिवर की जो होती है सीलिया से मैरिज हो जाती है, ओरलैंडो की रोजालिंड से होती है, टचस्टोन की ऑड्री से और सिल्वियस की फीबी से। अब देखो फीबी को मतलब सिल्वियस से ही करनी पड़ेगी ना शादी, क्योंकि फीबी को पता चल गया है कि वो तो लड़की है, रोजालिंड है, ठीक है। तो अब तो उसके पास कोई ऑप्शन बचा ही नहीं है, तो उसको सिल्वियस से ही करनी पड़ेगी। तो शादी तो ऐसे उनकी शादी हो जाती है। तो फिर जो जैक्स होता है, मैंने आपको बताया ही था कि उनका सेकंड जो बेटा होता है सर रोलैंड दी बॉयज़ का, वो भी जंगल में आता है, भागता हुआ आता है। वो बताता है कि जो है ड्यूक फ्रेडरिक फ्रेडरिक जो है जंगल में आते हैं, ठीक है। लेकिन जब वो जंगल में आते हैं तो जैसा कि जैक्स ने बताया था कि वो उस पर हमला करने वाले हैं ड्यूक सीनियर पर, बट ऐसा कुछ भी नहीं होता है, ड्यूक फ्रेडरिक ऐसा कुछ भी नहीं करते हैं। मैंने आपको बताया ही था कि उनका जो माइंड है वो रिलीजियस मैन की वजह से चेंज हो चुका है, तो सब कुछ हैप्पी होता है। अगले दिन सभी लोगों की शादी हो जाती है, ठीक है, सबकी शादी हो जाती है। तो उस शादी वाले दिन जो है गॉड ऑफ मैरिज आते हैं, ठीक है, गॉड ऑफ मैरिज हैं, हाइमन है गॉड ऑफ मैरिज, ठीक है। तो वो आते हैं, वो सभी लोगों को आशीर्वाद देते हैं और ऐसे ही जो है हैप्पी एंडिंग जो है प्ले की हो जाती है। तो ठीक है फ्रेंड्स, तो ये वीडियो था और ये प्ले था जो आज हमने डिस्कस किया। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, आपके लिए यूज़फुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। Thanks for watching this video.